स्वागत है दोस्तों। तो आज बात करेंगे कोरडाओ के बारे में, बहुत सारे अपडेट्स है इसके डेवलपमेंट के बारे में, इस पर क्या-क्या डेवलपमेंट हो रही है उन सब की आज चर्चा करेंगे। उसके बाद हमारे पास डेवलपमेंट है, न्यूज़ है ओमेगा के बारे में, टोकन बर्निंग चल रहा है यहाँ पर, तो टोकन बर्निंग से क्या होता है, इसका बेनिफिट क्या है, हम माइनर्स को क्या फायदा होता है, इस सब पर आज चर्चा करेंगे। और तीसरा है TEMZU माइनिंग ऐप के बारे में, इस पर बहुत सारे दो बार वीडियो बना चुका हूं मैं कि इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, प्रीसेल के बारे में। तो आप विड्रॉल के लिए भी ये फीस मांग रहे हैं, तो क्या आपको फीस देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, देनी चाहिए तो क्यों और नहीं देनी चाहिए तो क्यों नहीं देनी चाहिए, इस पर आज के वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो आज से चालू करते हैं, यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम कोरडाओ से। स्वागत है आप सबका मेरा चैनल you crypto, crypto की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। तो अभी देखो कोरडाओ में ये न्यूज आई है, ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। कोरडाओ में डेवलपमेंट चल रही है। आप लोग फिलहाल सिर्फ रेट देख रहे हो, कोरडाओ रेट कम हो रहा है, ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन अगला बुल रन जब आने वाला है तो उस वक्त क्या हो सकता है, क्या धमाका कर सकता है, कितना पोटेंशियल है कोरडाओ में, उसकी जानकारी हमें रखना बहुत जरूरी है। CoreDAO is growing fast with 150 plus known projects now deployed. 150 projects deployed है अभी कोरडाओ पे डिप्लॉयड हो गया। एक डॉक्यूमेंटिंग कोर है, उसका लैंडस्केप है, इकोसिस्टम अप्रैल अपडेट है 2023 का, तो वो हम आप पढ़ लेते हैं। There are 75 plus projects being deployed on CoreDAO ecosystem now and it's just the beginning. ये सिर्फ शुरुआत है, सिर्फ 2 महीने हुए हैं कोरडाओ को लॉन्च कर कर। ये बात दिमाग में रख लीजिए आप सब लोग। Core chain is becoming the friendliest change for development and exciting times ahead. तो इतने सारे प्रोजेक्ट्स कोरडाओ पे डेवलप हो रहे हैं, आप देख सकते हैं कितने प्रोजेक्ट्स हैं इसमें, सबका आप जायजा लीजिए। आप ये डी सेंट्रलाइज फाइनेंस है, इतने सारे हैं, shadow swap, ice cream swap, LG swap, सब कुछ है यहाँ पर। एनएफटी गेमिंग आप देख सकते हैं, वॉलेट इनके साथ कौन से कनेक्टेड है वो देख सकते हैं, मेमे कॉइन्स आप देख सकते हो कितने हैं, कितने सारे मेमे कॉइन्स है। इंफ्रास्ट्रक्चर इनका देख लो, switch board, rice protocol, web three, AI में भी ये डेवलपमेंट कर रहा है, इनका शॉप भी खुला है, हर चीज है। और देखो यहाँ पर अभी इतना देख लिया हमने, पिछली बार जो बताया था के जेड एन, जो लोग बोल रहे हैं कि हम कोरडाओ का प्रोजेक्ट है, कोरडाओ से रिलेटेड है, इसमें आपको लिस्ट में दिख रहा है के जेड एन। नहीं, मैंने पहले भी कहा था, पिछली वीडियो में भी कहा था, के जेड एन सिर्फ इसके ब्लॉकचेन पर एक प्रोजेक्ट है, ये कोर का इकोसिस्टम का प्रोजेक्ट नहीं है। तो कोई भी यहाँ पर जाके इन्वेस्टमेंट मत कीजिए।
आपका सोल डिसीजन होगा, अगर आपको लगता है करना है तो कर लीजिए, लेकिन जहां तक मेरा रिसर्च है तो इसका कोरडाओ के साथ कोई भी रिलेशन नहीं है। समझ गए दोस्तों, के जेड एन कोरडाओ का प्रोजेक्ट नहीं है, ये अलग प्रोजेक्ट है। हाँ, हालांकि ये कोरडाओ के ब्लॉकचेन पे एक प्रोजेक्ट बना है, इनकी जेन्युइनिटी लेजिट्स कितना देंगे नहीं देंगे इसकी गारंटी हम नहीं ले सकते। ये बात हो गई के जेड एन की। अब चलते हैं ओमेगा कॉइन की तरफ। ओमेगा कॉइन में बर्निंग चल रहा है, तो आप बोलेंगे अरे बर्निंग तो कॉइन लिस्ट होने के बाद होता है, इतने जल्दी बर्निंग कैसे हो गया? तो इन इन्होंने जो सीड आईएफओ चल रहा था, जो पिछला सीड आईएफओ चल रहा था ना, उसमें जो कॉइन्स नहीं बेचे गए, जो 0.1 डॉलर से चल रहा था, अभी का जो सीड आईएफओ चल रहा है वो 0.17 डॉलर से चल रहा है, लेकिन जो पिछला हुआ था जो 23 मार्च को खत्म हुआ, तो उसका बर्निंग उन्होंने 31 मार्च को कर दिया। ठीक है, तो उसका बर्निंग करने से बहुत सारे कॉइन्स कम हो गए। तो इसका सप्लाई था, ओमेगा का सप्लाई था 970 मिलियन कॉइन्स, ओके, 970 मिलियन कॉइन्स इसका सप्लाई था। तो अभी ये 46 मिलियन बर्न हो चुके हैं। 46 मिलियन बर्न होने के बाद अब सप्लाई बची है 923 मिलियन, बराबर 923 मिलियन। अब ये दूसरा आईएफओ चल रहा है, शायद उसमें बर्निंग हो जाए तो इसका सप्लाई 890 या 870 ऐसा हो जाएगा। तो सप्लाई कम होना मतलब रेट बढ़ना, ये गणित होता है। तो आप सब लोग ये चीज आप दिमाग में रख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सप्लाई कम हो रही है मतलब ज्यादा से लिस्ट होगा ये। बहुत सारे लोगों का इससे रिलेटेड क्वेश्चंस है, बहुत लोगों ने कमेंट बॉक्स में डाला था कि इसका क्या होगा आगे, कितना डेवलपमेंट होगा, कैसा होगा, तो उस पर भी एक चर्चा कर लेता हूँ। बहुत लोगों ने इस पर बताया था कि beenetwork का क्या होगा, केवाईसी कब आएगा। तो बी का केवाईसी जब आएगा तो रिसेंटली आएगा, पहला तो केवाईसी हो चुका है, रिसेंटली सेकंड केवाईसी आएगा तो उसकी जानकारी भी आपको मिल जाएगी। हाँ दोस्तों, और दूसरा था रिलेशन ओमेगा का प्राइस। तो ओमेगा का प्राइस मैं बता देता हूँ, 1 जून को आपको पता चल जाएगा ओमेगा का प्राइस कितना होगा, ये 1 जून को हमको पता चल जाएगा, लिस्टिंग उस वक्त हो रही है। तीसरा क्वेश्चन था केपीजी ऑनलाइन का बिटकॉइन एफ के बारे में, बिटकॉइन एफ का क्या होगा। तो सर बिटकॉइन एफ अक्टूबर 2023 में लिस्टिंग होने के चांसेस है, तो तब तक हमको रुकना है, समझ गए। सिड्रा कॉइन और मेल्ड्रोनी कॉइन के बारे में नारायण जी ने पूछा है, तो बता देता हूं, इनकी अभी ट्विटर पे कोई भी हलचल नहीं दिख रही है, इनकी परफेक्ट न्यूज नहीं है, इनसे कुछ परफेक्ट न्यूज आती है तो इनके बारे में भी आपको बता दूंगा। असीम सरकार जी, cryptogpt के बारे में जानकारी चाहिए आपको, तो cryptogpt देखो क्या था, इसमें हमने विश लिस्ट में पार्ट लिया था, वेट लिस्ट होता है, कमिंग सून लिखा है, देखो you are in a wait list, तो ये कमिंग सून है, तो यहाँ पर आप जाइए, यहाँ रोज क्लिक कीजिए, यहाँ पर कमिंग सून लिखा है। जब ये लिस्ट हो जाएगा तो यहाँ पर हमें रोज 15 डीएक्सपी मिलना चालू हो जाएंगे। हाँ दोस्तों, तो आप बात करते हैं TMZU के बारे में। बहुत लोगों का क्वेश्चन था TMZU में हमने पैसे भरने चाहिए नहीं भरने चाहिए, प्री सेल है, प्री सेल के, तो पहला प्री सेल के बारे में बताता हूँ और फिर जो हमने माइनिंग की है कॉइन्स उसके बारे में बता। देखो प्री सेल का यहाँ पर इन्होंने लिखा है 0.3 BNB देना पड़ता है आपको दो TEMZU टोकन्स के लिए। और ये कब तक चलने वाला है प्री सेल, मतलब प्री सेल कब एंड होगा? Once the main net cap is reach. तो मेन नेट कैप कैपिटलाइजेशन का जब रीच होगा तब ये प्री सेल खत्म होने वाला है। इसका टाइम लिमिट दिया नहीं, जैसा ओमेगा में टाइम लिमिट दिया है प्री सेल का 23 मार्च से 23 अप्रैल, तो यहाँ पर टाइम लिमिट नहीं है। यहाँ पर उन्होंने डायरेक्ट लिखा है जब तक चल रहा है, जब तक हम लोग पैसे ले रहे हैं तब तक हम तो लेते ही रहेंगे। देखो इन्वेस्टर्स कितने हैं अभी, सिर्फ 89 इन्वेस्टर्स, कोई भी इसे खरीद नहीं रहा है। समझ गए दोस्तों? और अब चलते हैं जो लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया है उनको अभी वो लोग देखो क्या कर रहे हैं। 5.21 कॉइन्स है आपके पास, तो उसका प्राइस ये बता रहे हैं 521 डॉलर्स। कैसे क्या यार, लिस्टिंग नहीं हुआ, आप 521 डॉलर्स प्राइस कैसे दिखा सकते हो इसकी? ये गलत है। और उसके लिए फीस मांग रहे हैं 0.87 डॉलर BNB, 0.87 BNB मतलब 26 डॉलर होते हैं। अगर आपको 26 डॉलर भरने हैं विड्रॉ करने के लिए और आपको मिलने वाले हैं 521 डॉलर, ये तो उन्हीं का प्राइस है, लिस्टेड तो हुआ नहीं है। मेरा ये कहना है अगर आपको 521 डॉलर हमको देने हैं तो 26 डॉलर हमसे क्यों मांग रहे हो? 495 डॉलर हमको दे दीजिए, सीधा गणित है ना। तो कोई भी जाकर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, ये मेरी पर्सनल राय है। आखिर में आप आपका खुद का रिसर्च कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए ये कॉइन्स लेने के लिए तो आप कर सकते हो दोस्तों। समझ गए? तो यही बात थी आज डिस्कस करनी थी, तो आपके साथ डिस्कस कर ली है। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसे ही बढ़िया अपडेट्स मैं आपके लिए लेकर आता रहूंगा। अगर आप मेरा टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो या आप मुझे ट्विटर पे फॉलो करना चाहते हो तो इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहीं पर विदा लेता हूं, कल फिर मिलेंगे इसी टाइम पर। Bye bye friends, see you.